इसमें संचलिक है, संचलिक की गए है, कई द्वानों के द्वारा आप इसमें लेख दिये गए है, जिसका वाचनकर, पाधनकर, आप सभी प्रहोत पाधन जन्ग इससे लावामिन होगे, ऐसी में आशा करता हूँ चिकित्सा की हमारे अपने भारत देश की जो अवधारना है, और हमारे देश में चिकित्सा से पहले का जो स्वस्त जीवन है, उस संदर में कुछ होड़चोगी बाते में आप से करता हूँ, और साथ में दूसरे देशों में जो चिकित्सा की अवधारना है, और दूसरे जीवन का संकल के कलपना है, उस पर भी थोड़ी बात करूगा। साथ में थोड़ा सा तुन्ना अगर हम कर सकें, कमकरिजन कर सकें, तो थोड़ा बहतर समझ में आए। इस द्रश्टी से कुछ बात करूगा। बारत देश जिसमें ये प्राकर्टिक चिकित साथ, या आयरो में द्वारा हमें दीवेई जीवन शैली, ये सच में बहुत अध्या। ये बात के मैं तक चह रहा हूँ, जब दूसरे कई देशों में मैं जा चुका हूँ, और वहां से उत पर मैं एलो पैथी पर भी काफी पिछले दस बारे वर्षों के मेरे अपने साथजनिक जीवन में, मैंने यूरोप के कई देशों का प्रवास किया। और वहां मैंने ये देखा, कि जो चिकित सा पर्दती उनकी है, वो शायद उनकी मजबूरी की देए। उनकी कुछ मजबूरिया हैं, उनकी कुछ सीमाएं हैं, वो सीमा और मजबूरी शायद उनको यही दे सकती थी, इससे जादा कुछ संभब नहीं है। तो ऐसा कुछ उनके यहां है, भारत की जो चिकित सा पर्दती है और जो जीवन शेली है, ये किसी मजबूरी की देन नहीं है, ये हमने स्वयम से काफी कुछ सीख कर, परंप ये हैं, ये हम भारत से ये जाते हैं, तो सबसे पहले ध्यान में आता है कि हमारा जो मौसम है, हमारी जो जलवाई हुए, वो हमसे बहुत भिंगा है, ये किसी भी देश में आप चले जाएए, साल में आठ महीने सूर्य नहीं निकलता है। जरा कल्पना करिए कि कितनी गंभीर बात है। हमारे भारत देश में साल में कुछ दस बारे दिन ऐसे होते हैं, जब सूर्य का प्रकाश नहीं बेचा, घंट जादा बढ़ जाती है, तो दिल्ली और दिल्ली के आसपास की जिन्दी की रुप जाती है। तो दिल्ली के हवालेक्डे से कोई हवाल जादोर नहीं सकता। और दिल्ली के हवालेक्डे पर कोई जहाद उतर भी नहीं सकता। फिर कभी खबर आती है कि गाड़ियां बारे घंटे लेट चल रही है, पंदरे घंटे लेट चल रही है, क्योंकि दिल्ली से आने वाली सभी गाड़ियों के सामने इतना धुंद और कुहरा है कि एक मीधर दूर का उनको दिखाई दू दे रहा है। फिर कभी खबर आती है कि देली के सभी विद्ध्यालियों की छुट्टी कर दी गई है, पाच दिन दे की स्कूल नहीं खुलेंगे, कॉलेजिस नहीं खुलेंगे, क्योंकि बच्चों को सड़क पर चलने में दिखाई नहीं दे रहा है, कुबरा इतना जादा होगा। हम लेखने हैं कि ये दस बारे दिन का समय आता है और सारे देशना उथल उथल मज़ जाए। बसों से चलना मुश्टिल हो जाता है, लोग भरों में दुबकतर बैठ जाते हैं डिली में या तो हीटर के सामने बैठे होते हैं या लकडी जलाकर बैठे होते हैं। ये मात्र दस बंदर जिन भारत में ऐसा आता है, तो पूरे देश में इसका हंगामा सा हो जाता है। आप जिरा कल्पना करिए कि जिन देशों में ये लगादार आठ महीने चलता होगा, उनका क्या हालग होता होगा। लगादार आठ महीने, ऐसे यूरोप के कई देश हैं, सुईडन है, सुर्जलेंड है, दीनमार्क है, नॉर्वेय है, वेल्जियम है, फिर्लेंड में चले जाहिए, तो दस महीने सूरज गई निकलता, मात्र दो महीने होते हैं, जो सूरज का हलका सा प्रकाज बिरता है, पूर अबमान उनके आर नीचे गिरना शुरू होता है, तो वो अंतिम सीमा पक चला जाता है, माइनस 40 डिगरी सेंटेट, माइनस 30, माइनस 35, माइनस 40, माइनस 45, अभी थोड़े दे के पहले, फिन लाइन का तेंपरिचर माइनस 47 पहुँच लिया, आप सभी जानते हैं, शूने डिगरी पर बरफ जम जाती है, चार डिगरी से शूने डिगरी के बीच में बरफ जमना शुरू हो जाती है, अब शूने से 40 डिगरी बीचे ताकमान चला जाए, 45 डिगरी चला जाए, जरा सोचिए कि कैसी तकलिफ की जिन्निभी होगी मैं आपके ध्राद में बात लाना चाहता हूं वो यह कि ये यूरोक के सभी देश बहुत गरीब है सूर के प्रताश को यह माने उनको सूर का प्रताश नहीं मिलता महीमों महीमों नहीं मिलता या तो घुंद रहती है या तो भहेंकर वर्थ किखती है यूरोप के देशों में एक मजाग करी जाती है और वो सही है कि हमारे आँ तो दो ही मौसम होते हैं ठंट होती है या भहेंकर ठंट होती है तीसरा कोई मौसम नहीं है उनके पास या तो ठंड है या तो भहिंकर ठंड है यूरोप का ही एक्स्टेंशन है अमेरिका और यूरोप का ही एक्स्टेंशन है कनाडा परणा का मौसम भी ऐसा ही है लगवद अमेरिका का मौसम भी उसी के जैसा है तो ऐसा मौसम जहां भेंकर खंडी पढ़ती हो, सूर्य नहीं निकलता हो, सालों साल सूरी के दर्शन नहीं पाते हो और यह एक दो साल से नहीं सेटों साल से चल रहा हो, हजारों साल से चल रहा हो तो उनकी जो जीवन शेली होगी वो उसी के जैसी बनानी पड़ेगी जैसी प्रकर्ति है वैसी जीमन शरी होगी उनकी प्रकर्ति है जि बहुत ठंड है और भएनकर थढ़ है तो उसी में उनको जिन्दा रहना तो अपने जिन्दा रखने के लिए वो जो कुछ भी करेंगे वो सब कुछ उनके लिए सानिकिफिक होगा यह सकता है अब अगर हम हिंतुस्तानिया उनकी लकल करना कुदू कर दें जहां सार में हर दिन सूरज निकलता है बारो महिने निकलता है Every day is Sunday. So, जी मैं, Every day is Sunday. Sunday का मतलब छुट्टी का दिन नहीं. Sunday का मतलब सूरिक का दिन. तो भारत में, Every day is Sunday. Every morning is good morning. Good morning से मतलब जिस दिन सूरिका दर्शन हो जाएगो, morning good morning. Every night is good night. Every afternoon is good afternoon. Every noon is good noon. इस दिन से में अदबुथ है. ये सबसे बड़ा अंकर मुझे दिखाई लेता है. यूरोप में, भारत में. और जब मैं यूरोप कहूँगा तो आप ये ध्यान रखता हैं कि उसमें अमेरिका, कनेडा भी शामिल है. यूरोप में और भारत में सबसे बड़ा अंकर है सूरी के प्रकाश का. हमें सूरी का प्रकाश हजारों साल से, लाखों साल से, शायद करोरों साल से मिल रहा है. या हमारे शास्त्रों में जो कहा गया है कि जब से प्रत्वी है तब से सूरी है और फ़री शास्त्रों में ये कहा गया है कि सूरी के कारण ही सब कुछ है. प्रत्वी भी है, चंद्र भी है, ब्रस्पत भी है, शदर भी है, मंगल भी है और ये सब एक दूसरे को बैलेंस किये हुए है, संतुलिक किये हुए है उसका हमुक के कारण सूरे है हमारे शास्तर ये बात बहुत अच्छे तरीके से हमको समझाते है कि अगर सूरे नहीं होता, तो कुछ नहीं होता और अगर सूरे है, तो सब कुछ है आप जानते हैं कि मिट्टी में हम दाना डाल देते हैं उस दाजे मेंसे अंकुरन होता है वो सूरी की क्रफा है अच्छे से अच्छा भीज आप पिट्टी में डाल दीजे अच्छे से अच्छी खाद उसमें मिला दीजे अगर सूर्य का प्रकाश नहीं है तो बीज मेंसे कुछ भी अंकुरण नहीं होगा हम जानते हैं कि अंकुराण होके कोई पौधाल बड़ा होता है तो वो सूर्य के प्रकाश से ही भोजन लेता है ये विज्ञान तो हम सब को बच्पन में पढ़ाया जाता है कि पौ्धों के पत्तों में ख्लोरोफे होता है वो सूर्य के प्रकाश की उपस्तेति में भोजन बनाते हैं उस भोजन में से कुछ अपने लिए रखते हैं बाबी दुनिया तो दे देते हैं वो oxygen है प्राणवायू है जो अपने लिए रख लेते हैं वो कार्वन नहीं हैं अगर सूरी का प्रकाश ना हो तो पौधे बी काम नहीं कर सकते की कि तो फील वीज काम कुल में से फौधा बंणा पौजे बाल बनद यह वी सूरी के प्रकाश का खे tampon है हम जानते हैं कभी भी फसल अच्छी आ रही है और अच्छी फसल का मतला उसमें दाने पुल रहे हैं और अच्छे दाने पुल रहे हैं अचानक से 10-15 दिन सूर्ण ना निकले तो पूरी फसल चौपट हो जाती है यह आप सब जाते हैं बाहिरे की फसल है मक्य की फसल है तैयार हो गई है दाना पुलना शुरू हुआ है जो साथा दिन सूर्ण चला जाए चुपटी पर तो फिर सब सत्यानाश हो जाता है किसान मर जाते हैं सरकार भी परिशान तो सूर्ण का हमारे जीवन में इस पूरे ब्रह्मान को चलाने में बहुत बड़ा योगता है तो जहां सूर्ण प्रकाश होगा तो वहां के लोगों की जिंदभी धन धाने से भरपूर होगी क्योंकि प्रकरती में सब कुछ वहां दिया होगा जमीन में कुछ भी डालेंगे तो करीब उना होकर इकलेगा हमें एक दाना डालेंगे सौ डालेंगे सौन आजेगे, अजार आईँगे, अजार आओनेगे, लाक आईँगे, ये प्रकर्ति हम को जरूरत से जादा देगी, क्योंकि हमारे पास सुर्ष का प्रकाश पढ़िया अधुमाक्रा में मोगर है. हमारे जन्दमा में चले जाए हजारों हजारों किसम के प्रकाशकारी कमाल है जो जन्दमा को सुरिका प्रकाश ना मिले तो वैराइटीज नहीं आ सकती इसक्रशी डवलप नहीं हो सकती विविद्जादी के प्रकाशकारी हमको नहीं मिल सकती जन्दमा के इतने अच्छे सुं बादन में बदलना बादन से फिर पानी में बरसती ये भी सूर्टा एली प्रतावते है। जो सूरी छुटी पर चला जाए तो बारिश समय पर नहीं होगी। बारिश होने के लिए तो मूल क्रिया है वो भी समय से पूरी नहीं होगी। प्रगर्भी में हवा चलती है तो हम मानते हैं कि तापमान का अंतर है उस अंतर को पाटने के लिए हवा चलती है तो ताप्माल का अंदर कहां से आया? वो सूरी के प्लकाश से आया तो हवा का चलना, तकलना भारिश का होना, घर्बी का पड़ना, ठन का आना, वसंत का अना किसी का ये रितु का चकर और ये वसंद का चकर ये जो कुछ भी है ये स्विर के प्रताफ से हैं तो मुझे अपने भारत देश के बारे में उजे कहते हुए बहुत गर्व होता है कि मैं एक ऐसे देश का नादरी हूँ जहां पर सूर की भरपूर क्रपा है और शायद यही क्रपा है जो भारत जैसी भूमी पर जन्म लेने के लिए देवता भी तरस्ते है हमारे शास्तेरों में कहा गया है कि मनशन जन्म दूरलंग है लेकिन भारत भूमी पर और भी दूर्लंग है तो भारत भूमी पर देवताभी आते हैं तो गन शुरूप में आते हैं क्योंकि उनको भी ये सब जो अहो भाव है ये सूर के ही कारण है तो ये धर्दी दुनिया में अध्वुत है जिसको हम भारत कहते हैं और यहां अध्वुत होने का यही सबसे वड़ा अधार है सूर का प्रकाश और यहां चुकि सूर का प्रकाश नियमित है, सतक है, हजारों लापों करोनों साल से है अग्ले हजारों लापों करोनों साल तक रहेगा इसलिए हम विश्चिंत हैं कि भारत बहुत अच्छा है और ये सूर के प्रकाश के कारण इस देश में 16 लितुएं है दुनिया में किसी भी देश में दो से जादा नितुमें नहीं है मैं आते हैं यूरोप में ठंड और भेंकर ठंड आफ्रीका में गर्मी और भेंकर गर्मी ब्राजिल और इधर चले जाएं मैक्सिको की तरह तो बारिश और भेंकर बारिश प्राजिको ने सार्व आठ महीन वारिश होती है टौर्ण उशियल रे इतनी वारिश होती है कि एक दिन नहीं दो दिन नहीं दस दिन नहीं पंड़े दिन 20 25 25 दिन लगाता है वारिश नहीं तो चार महीने बचते हैं उसमें बारिष भेर्ग कर नमी है तो कहते हैं हमाद पास दो मौसम हैं बारिष और भेर्ग कर जर्मी योजो तमें चले जाएगे तो ठंड और भेर्ग कर ठंड यह भारत अद्मुक देश जहाँ सोलर्थरह के ओसां है तर्पी की भासा में इसको पहते हैं कि बारत दुच्छों अग預算 थैने और सुलीन देश यहाँ इनुक विझा क्लाइमेटिक जॉन्स है। क्लाइमेटिक जोन्स के नाम से जाना जाता है वित्म उपर दुनिया और ये क्लाइमेटिक जोन्स कैसे हैं अगर आपको सुट्जर लैंग का खुडाइमेटिक जोन भारत में देखना हो तो संबब है जम्मु कश्मिर चले गई इमाचल में आजए उतराइचल चले जाए क्लाइमेटिक जोन्स देखने हो तो भारत में आ जाएए चेरापुची चले जाएए पंगाल में चले जाएए आसाम में आ जाएए कर्णाटक में आ जाएए गर्णाटक में एक स्पेशल एरिया है जिसको बन्नाग एरिया कहते हैं वहां आपको ब्राजिल और मेक्सिकों क क्लाइमेटिक जोन दिखाई देगा, अगर इसको अफ्रीका वेखना है किसी को भारत वारत मैं, आफ्रीका जैसी गर्डी और हीडिर गर्डी देखने हैं और अफ्रीका का Huhwa liberal Л 75 जोन देखने हैं तो राधिस्तान आ जागए है जैसन मेर आपको सहारा रीविस्तान बिखाई दे जाएगा अगर आपको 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 आधिया अचान के बारे वार भी दोन दे वुर में देखना चाहें तो इस भारत में संभव है इसलिए दुनिया के साधे जानकार परियकर भारत भागने के लिए परिशान रखते हैं जब भी उनको छुटी मिलती है उनके काम से और थोड़ा पैसा हो जाता है तो वह घूमने के लिए सबसे पहले भारत नहीं आते हैं और आपको सुदकर आश्यर होगा कि अगर भारत में अकेला एक राज्यहवे ढूनना हो एक ही राज्य में दुनिया की सब जलवाईउ देखनी है वो भी संभड़ और वो राजिस्थान में एक अगेले राज्यस्थान में दुनिया के सिक्स्टीं क्लाइबिक जोन से एक साथ उपस्ते हैं तो लोग जादातर में दुनियों से भागकर जवाते हैं भारत में तो सबसे पहले राज्यस्थान जाते हैं ये राज्सतान जाने के पीछे बहुत बड़ा कारण है। राजसतान जाने के फीर तीय गए पेडिये नियुक है। इसलिए वो सब राजिस्तान आते हैं, राजिस्तान में से समय बज जाय तो दूसरे राधियों में चले जाते हैं, और कभी आपने देखा है हमारे देश के लोग फोड़े दाराग होते हैं, विदेशलों पर भारत पर आते हैं, वो सब कप्ड़े उतारें नंग, ध्रंग पढ़े लाईते हैं, वो उनकी मजबूरी है बचानी। कप्ड़े उतारकर नंग, ध्रंग ना पढ़े लहें, तो वो भर जाएंथे। करmez सूर्द की भूग जोर और सूरी कर देखंग कर दो मैं तुन रहे की फ्रांस प्रांस जर्माइं लरी प्र्णा संथ मिने स्विलें वार गूंने अटोश जब होगा में भारत आते हैं और सूरे प्रणों ही तरफ से कपड़ उधार कर कई कहीं पड़े रहते हैं क्योंकि उने सुरिका प्रकाष चाहिए के सुरिक्षय प्रकाष के नीवर्णा करते लिआने- घून टेयर को भस्त्क Kern प्रकाष ना हो तो शरीक्र प्रकाष प्रकाष मिलता है और इस देश का विदेशी कर्ज चुप जाएगा, इतनी इंकम हमें हो सकते हैं। मुझब में हमने किसी के लिए भी छूप दे रखिए। जो उनके यहां नसीब भी नहीं होता है। तो भारत एक ऐसा देश है। अब यहां पर 16 क्राइबिक जोंस हैं एक साथ, तो हमारी जो प्रकरती हैं, हमारी जो अपनी जीवन शेली हैं, हमारा जो रहन सहन है, खान पान है, वो उसी के हिसाब से बनेगा जैसा हमारा बाता मरणा उपर्यावर्ण। यूरोप में तोड़ी तरह के मौसमा नहीं आपसे का, या तो ठंड और भाता मरण खंड तो उनकी जो जीवन शेली होगी, उनका जो रहन सहन होगा, उनका जो खान पान होगा, वो उसी हिसाब से बनेगा जैसा उनका पाता मरण। और जो खान पान रहन सहन वाता मरण से तैब होगा, तो चिकित्सा की पद्दियां भी वाता मरण से ही तैब होगी, अगर उनका वाता मरण खंड और भहेंकर खंड वाला है, तो उनको ऐसी ही कोई चिकित्सा पद्दिती चाहिए, जो उस वाता मरण में उनको मदद करे, हमारी यहां जोंकि 16 क्लाइमेटिक जोंस हैं, 16 जल्वाईउ छेट रहें, तो हमारी चिकित्सा पद्द्दी कुछ ऐसी होगी, जो हमको सूट करें। तो सभी देशों की चिकित्सा पद्द्दियां, या जीवन शेलियां, या खानपान के तरीके, या रहन सहिल के तरीके, या आचरल के तरीके भिन्न होगे, क्योंकि उनका मौसम और जल्वाईउ उनकुल भिन्न हैं। अब थोड़ा आगे होते हैं, जिन देशों में घंड और भेंकर घंड होगी, महताव क्या पैदा होगा जमीन में, जिसको वो खा सके। मैं पहली बार जब जर्मनी गया, तो फ्रेंटफाल शहर में एक प्रोफेसर के साथ मेरा संबाद हुआ। उनोंने मुझे लेक्चर देने के लिए बुलाए था, तो मैं गया आथा, तो मैंने उसे पूछना शुरू किया, क्योंकि मैंने पहली बार जर्मनी देखा था, तो मैंने आपके जर्मनी में क्या होता है, तो उनका क्या होता है, पूछे, तो मैंने बुझा गंड़ा होता ह नहीं होता है, केला होता है, नहीं होता, आ का होता है, संत्रा होता है, नहीं होता. फिर ऐसे यही में पोछता चला गया, तो प्रोफेसर पनिशान हो outer उसने को आप ज़हादा मत plat पूछो, एक वाकिन में बता देता हूँ दुनिया में जो भी मीची चीज है वो जर्मनी में नहीं होती कहानी खत्प समझें कित्रे गरीब लोग है इनकी गरीबी देखिए जितनी भी मीची चीज है दुनिया में वो कोई भी जर्मनी में नहीं होती दिला नहीं होता, संत्रा नहीं होता, हुसम्मी नहीं होता, अन्योड नहीं होता, लीची नहीं होती, पपिता नहीं होता, आम नहीं होता, गर्ना नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, मीची कोई चीज नहीं होती, चलो गाने का अच्छा, इस चेप्टर को हम प्रोज करते हैं, मैंने कुछ आ किया पालब होता है ? नहीं होता, मैदी होती है ? नहीं होती है, अक्ता को भी होता नहीं होता है और फिर फिर खुला ला yada तो उसने का बाक तो हसीदी है, लेकिन बहुत गहीदी है जिस देश में सिर्फ लुख अलू वगा वो देश कितना गरीब होगा कि सोचे उनको ले देके खाने के लिए दोजी दुन ही नहीं जीनागी करें अंपने मिला के खाओ अंपना भेकान के लिए उन आहे हैं वारत उनको आहम दे रहे है, अफरीका से फपीता मिल जाए, या कहीं से ब्राजील से गंदा मिल जाए, या कहीं से कुछ ऐसी कुछ चीज़ा मिल जाए, यहीं तो समभब है, अपने यार उंगया कुछ नहीं होता है. और यह जो जर्मनी की कहानी है, यह यूरोप के 33 देशों की कहानी है। आप जर्मनी छोड़ देन्मार्क चले जाएंगे, उनसे पूछें तुम्हारे यह क्या होता तो वो यही कहेंगे आदू होता अपके आदू की। देन्मार्क से फोड़ आगे फिल्लेंड चले जाएंगे, उनसे पूछे तो होगे कि हमारे पास सिर्फ आदू का सिर्फ प्याज होती है। तो तेरीस तेरीस यूरोप में ऐसे हैं, जिनके पास आदू और प्याज के अलावा कुछ होता नहीं है, तो उनकी अगर कोई खान पान की शैरी करेंगी, तो आदू प्याज आधारीती तो होगी। अगर हम उनकी डिशेज हैं, उनकी सूची बनाएंगे, तो हर डिश में आदू आदू आधा तो प्याज आएगी फीसे कौन सी चीज आने बागी है। आदू प्याज के ही, कॉम्बिनेशन, कर्मोटेशन हैं जो करते रहेंगे अपनी पूरी जिन्दिकी पर हजारों सार लाकों सार तो उनकी यहाज कुछ होगा नहीं जमीन में। तो फिर समस्या तो यह है कि खान पात में तो वही दो तीन चीज़े होंगी। पूछो कि यार यह ब्रेट कहां से ले आते हो फिर तो आदो और क्याज होता है। पावरोगी बनाना उसी चीज से होता है जिससे हम रोडी बनाते हैं। गेहूं का आटा है। उसी से ब्रेट बनती है। उसी से डबल रोडी बनती है। उसी से बिस्किट बनता है। और उसी से अपने घर रोडी बनती है। रोडी तो एक ही है। तो मैंने उसे पूछा तुम रोडी क्यों नहीं बना लेते हैं। कैसे हैं तो मैंस का आता होता है उसमें पानी मिला तो मैं जिस प्रॉटेसर अख वात करता था उसके घर में रहता था एक दिन उसको क्वेव का आता और पानी मिलाकर बुनके रोदी बनाकर मैंने खिलाय जैकम के तो इसमें प्राइड किया तो उसमें आनु ओ 5 और पानी इतना मिला दिया कि वो गोई बन लिया कि फंडरी में पाई करता रहा उससे नहीं हुआ फिर उसने मुझसे पुछा जिसको सुनकर आप सब हसे हुए लेकिन इसमें हसने से जादा सोचने की बात है उसने का यार तुम्हारे देश में ये रोटी बनाने की कितनी फैक्ट सुनकर लेकि नहीं हमारे तो भी मेरत प्ने का बनात प्रबार क्मती है लself मेरे च्पान के लेखाला कि प्र नोखेस we left की अज़िए किज़़नाटी बालallows खाखेसि direction में आश्र क्राइब हादा हुआ है धक्षीक्टी और धिश याओ तो खाक्रा लेके जाता हूँ क्योंकि मैं शाकाहरी ना, उनके किसी होटल मैं खाता लिए और खाक्रा ये ऐसी चीज जो महिने बार आराम से चल सकती है। खरार होती ने की। तो मैं खाक्रा बना के लेगा है उसको खाक्रा खिला लेकी। तो तुरूंत उसमें पूछा कि भारत में खाकरा बनाने की इंडस्ट्री इतने हजार करोंगी है। मैंने का यह घर गणने चलती है। फिर उसमें बेंका इतना गोल खाकरा कैसे बनता है। मैंने का बिना फश्रिव से हाथ से बनता है। तो मुलता इचिस कॉइट इंपोसिबल, हाइली इंपोसिबल, यह हो गी नहीं सकता, मैंने का आजाओ एक दिन देख लोगे देश गया के, तो एक दिन वो अपने भरोसे को गन्फर करने के लिए भारत आया, मैंने उसको कुछ बुजराती परवारों में रहने के लिए दस ब पॉपुलेशन 27 करोर है, उसमें 2 करोर महिला हैं, किसी भी महिला को रोकी बनानी नहीं आती, कोई महिला वहां की रोकी बनाना नहीं जानती, और भारत में 110 करोर की जनसंख्याम है, लगवग 50 करोर माता हैं, एक भी माह ऐसी नहीं है इस देश में जिसको रोकी बनाना नहीं है किए अजुन ऑट का लिए उनिवर्सिटी नहीं चलतीक कोई ओटाणी Besides बोली उनकी बेटी नहीं ielा लिकाष चलता है और रोटी भी इस देश में पताई 153 तरह की बनती है। गुजराथ की रोटियां, 13-14 तरह की रोटियां केमें गुजराथ में हैं। महाराश्ट की रोटी, पंजाब की, हर्याना की, किसी भी राज़े में चले जाए रोटी की अलग-अलग तरीके, अलग-अलग दिशिस और अलग-अलग उनके टेस्ट, अलग-अलग उनके स्वाथ। यह कैसे संभव है अपने इस देश में और वहाँ के उनी संभव है उसका कारण है बातावरं, प्रकर्ति और पर्यापर। हमारे धुनिया के वहugaवरिग इस संभव होता है तो समाज में भी उनके इस संभव होता है प्सेंशनल नावलेज़् वहारी क्यान जिस समाजमें उंचा होता है उसी समाजमें से आज 200 किसम की रोचियां बना सकते हैं। और जहां functional knowledge बहुत कम होती है, उस समाज में आप यहों से ले जो के power की बनाते ही खा सकते हैं, इसके आवियाद नहीं बहुत सकते हैं। इस भारत देश में functional knowledge बहुत है। और शायद वो हमारे अपनी धिमान और शरीम का और प्रकरती का कोई बिल जो रहे उसके कारण होगा। जो उनके यहां दिखाई नहीं देता है। मैं तो यह सुनकर ताचुम पर करता था, फिर मैंने जब देख लिया आखों से, कि यूरो की कोई भी महिला और अमेरिका की किसी महिला को दूट से दही बनाना नहीं आता। वो दही के नाम पर योगर्ट खाते हैं। योगर्ट दही नहीं होता है। दही अलग चीज है, योगर्ट अलग चीज है। तो उनके पास और कुछ नहीं है योगर्ट पे लागता। उनको यह समझाओ कि दूट में थोड़ा दही मिला तो गरब करके तो दही बन जाता है। यह उनकी कल्पना के बाहर की चीज है। और इससे एक कदम आगे बढ़ें, यूरो के किसी परिवार को दही से बठा बनाना नहीं आता। मठ्टे से मक्खा निकालना, मक्खन को घरम करके भी बनाना कोई भी जानता। इसलिए उनकी क्या करते हैं। दूट में से सीरे ही निकालते हैं। जिसको बटर आई कहते हैं। वो घी नहीं मुझा पटर आई होता। तो दूट होगा, मठ्टा नहीं होगा, हज़िया नहीं होगा। और हमारे रश्चा के काहने वाले जो मसाले हैं, जो वास्तमना उशनिया हैं, वो नहीं होगी। यह सब बटर शड़े में हेट में होगी। जहां ही नहीं सुरिका प्रताश वहां यह सब नहीं होगा। तो खाएंगे नहीं, खाएंगे नहीं, तो जीवन शहरी में आएगा नहीं, और जीवन शहरी में नहीं आएगा, तो आने वाली प्योडियों में भी नहीं आएगा, आप जानके, एक खास तरह की जीवन शहरी को हम बिताते हैं, उसी जीवन शहरी में से आने वाली प्योडिय को ग्यान और समस्कार मिलते चले जाए उनके हम यह होगा ने तो खांगे पीएगे नहीं सब चीजों को उनकी जीवन शहली में यह आएगा नहीं उनके रसोई में यह आएगा नहीं तो उनकी रसोई और आपके रसोई में जमीन आस्मान का अंतर होगा उनकी रसोरी कैसी है सबता हमें एक दिन जाएं कहीं से बड़ा पाउ खरीद के लाएं चाकू से काट-काट के उसके छोटे पीस करें और आलो और प्याज के साथ खाएं इसके वाला वाल क्या और आलो और प्याज से सब्जी मनाना भी ना आएं तो बादा से बनी मनाई भी निपवर सब्जी लेके आएं और उसको आउड़ेवी वाटबर प्रोटी से खाएं तो सब्जी तो तब ही नाएं जब मिलेगी तो सब्टा में कोई एक या दो दिन रोज मिलेगी नहीं क्योंकि इतनी होती नहीं ड्रणा दाल नहीं होती हैं और की अमिरिका में क्यूंक्हां लेigers कि पास लेखेंश या तो कुछ मास हो हमारी तरह थोड़ी है कि 10-15 तरह की दार इस देश के हर गाओं में होती हैं हर जगह बिनती हैं और योरोप और अवेरिका की सबसे बड़ी जो बेचे भी है और उनकी जो सबसे बड़ी कम नसीबी है गरीबी है वो ये कि उनके या हर छेत्र में सब कुछ नहीं होता कोई एक छेत्र में कुछ होगा कोई दूसरे छेत्र में कुछ होगा योरोप में मुश्किल से 23 देशों होते मात चार पास देशें कहां थोड़ा गेहों होता है बाकी देशों में गेहों भी गही होता है तो वचारेवरद क्या करते हैं यहुए इंक उनिक कोई नियशों में थोरे से देशों में ऑपस जाती है। तो द्रकों का आना दाना असी प्रतिशक तो वहाँ पाव रोटी के लिए होता है। यूरोप की किसी भी बड़ी सरक पर आप खर्य हो जाएगी और गुजरते हुए ट्रकों को गिनना शुरू कर दीजे सब्सक्राइब तो असी प्रतिशक ट्रक जो गुजर जाएंगे आपनी आपकों के सामने उनमें पाव रोटी और गबल रोटी ही लदी हुई होती है। इन पाव रोटी और गबल रोटी का है। इसके लिए कोई तो सिस्टम चाहिए इसलिए एर कंडीशनिंग सिस्टम हर जगें हर इस्थान पर उनके लिए मजबूरी है यह उनका स्टेटर सिंबल नहीं है यह उनकी मजबूरी है सब्जी मिलेगी नहीं पाजा क्योंकि होती नहीं है तो डिपावन सब्जी आएगी दूसरे देशों से आएगी जब आएगी अभी मिलेगी तो लोगों की मजबूरी है कि हफ़ते भर की सबजी उठाकर एक साथ लाएं, फ्रीजर ना भर के रखें, तो रेफ्रिजरेतर उनके घरों की मजबूरी है, इस्टेकस उन पर यही है। और शायब एकरिये काम नहीं चले दो दो में चले दो दो नहीं चले तो दीन, क्योंकि हटे भर का सब्कुछ इत्था डिके रहना है वहाँ कि जिन्दे की वीगी है हमारी वेभी है उनकी वीगी है हाफ्ते की जिन्दे की एक साथ चलती है। किसी भी अमेरिकान और यूरोपियन परवार को देखोगे, सामन खरीदने जाएगा, तो सेटर देखो ही, जब उनका वी की बीकली आफ होता है, या संदेखो, तो अगले संदे तक का सब कुछ खरीद के लाए। दूग भी साथ इन गंटे के अंदर पी लिया जाना चाहिए, निकालने से गंटे के अंदर पी लिया जाना चाहिए, उस दूद को यूरोप और अवेकावाले साथ साथ दिन पी पाते में देख पाते हैं। ये उनकी कुछ मजबूरी है, उनकी कुछ सीवा है, वो प्रकति ने उनको दी है, उ मजबूरी और सीवाओं में उनकी जिन्दगी चंती है तो उनकी जिन्दगी जैसे चलेगी अगर हम ऐसे ही करने लगेंगे तो हम महामुर्धी साबित होंगे अधिन बिन के जिन्दगी को स्केता सिम्वल मांने लगें कि जी उनके घर में फ्रिज हैं तो हमारे घर में क्यों नहीं यह तो मुर्गता होगी जिस देश में रोज कमातर मिलता हो स्वेदेशाम मिलता हो ताजा बनाके हम तीन बार कहाई हम फिर मैगी जी बोटल खरीद कर लाए तो ये मुर्खता होती है हम जिस देश में सेटों किसम की रोटिया बना सकते हैं उस देश के भरों में पावरोटी और डबब रोटी आने लगे तो यह वहां मुर्खता होती है हुआ है हम जरूबर नहीं हम युगर्ट खाने लगें और आइस्क्रीम खाने लगें वह तो पिचार दरीब लोग हैं कि उनके पास आइस्क्रीम और युगर्ट के अपावा कोई सुईटिश है ही महीं ले देके तीसरी एक है कि यहां तो हिंदुस्तान में चले जाए यह 44 त हम नाना शुरू किया उनका जिवाग भूटने हैं में अकेले बेशन से मैंने देखा 23 मिठाईया बनी लग एक ताली बेशन गाजर की 73 मिठाईया बनती हैं या मिठा है दूल से कितनी बिठाई हैं दही और दूल के कितने combinations इस देश में तो यहां varieties हैं इतनी जाना varieties हैं वो हबारो functional होने का प्रमान हैं मैं कभी कभी भारत में भूमता हूं तो परिशान हो जाता हूं आम्र प्रदेश में पिछले दो साल से में भूम रहा हूं आम के अचार 500 तरह के मैंने देखे हैं आम्र प्रदेश में 500 किसम के आम के अचार आम जो है ना highly perishable item है आप जान पे सबसे जल्दी खराब होने वाला ह इस देश की माताओं के हाथ में क्या technology है कि उसको अचार के रूप में 20-20 साल सुरक्षित रख लेते हैं बिना किसी प्रिजन में थी बिना किसी कैमिकर बीस साल के आम को अचार तरह खाया और अभी भी उतना ही स्वादिश्ट है और दुनिया के किसी देश में जाकर नहीं पॉलना सुनु करता हूं तो वह आदमों की तरह से देखतें कि यह क्या प्रवास कर रहा है ये रोज हमारी जिंदगी में हो रहा है उनको ये बखवास लगती है जहां हमारी जिंदगी ऐसी चलती है तो मैं आपके ध्यान में जो बातें आना चाहता हूं वो ये यूरोप है भारत भिन्ण है मैं ये मिए नहीं कि हम उच्छे है वो नीचे है या मुच्छे हैं हम नीचे है उचा नीचा प्रस नहीं बीन दहुंद की बात लिखा हर जगें पर हमारे परियावरण सुड एकंष भिशसाड़ में हिंदल और न वेवार में हिदली और यूरोब में कुल होगी तो चिट्साव प्दृति प्देज़नि Hawk honoring है तो पाउन Vergls Alas isn't that तो हमारे नौबिज सिस्टम एख खास तरेका है यूरोप का दूसरे तरेका है उनके नाज़ विवहार को अपना बनाना शुरू किया वहीं से हमारा सत्यानाज होना चूरू हो गोई और ये तब से हुआ जब से ये यूरोपियान हमारे देश में आने लगे सबसे पहला यूरोपिया भारत में जो आया हूँ वास्को लिवामा 1492 में उसके पीछे पुर्टेगाली फिर फ्रांसी सी फिर डच्छो फिर स्पैनिश फिर अगेश ये आते गए हम इनके मोह में पस प्रक्षाइब करते हैं तो अंकी जीवन शरी में शाहिए श्राव सामान्यवाद है क्योंकि ना पिये तो जिंदा ना रहे हैं हमने उसको अपने देश में लेगा कि पर जो शराव पी और चाहिवाद हैं क्योंकि जब बहुत जागा ठंड होगी तो ब्रेट प्रेशर मेंटेन रखने के लिए पाफी पीनी ही पड़ेगी, वाइन पीनी ही पड़ेगी, विस्की पीनी ही पड़ेगी, नहीं तो आपका ब्रेट प्रेशर नौर्ण रहेगा नहीं। एबनॉर्मल एन्वालम्निन्टल चैसे रहेगा जरा सोचो ऑपना ब्रेशिर नोंगिना बेल्ड उर्ट प्रिशनिक्रेट आपना बीना पड़ेगा तो यहीं कृपना ब्लेग परशियो थे प्जारी में रिखुछ नोर्ग बाद्रा बिना पड़ेगा कुछ खाना पीना काफी पीते हमने भी पीना शुरू कर दिया अब उनके औसकल सेथिए अब उनके उनके रहे ुग रहने लूखे लोगोम पराष्ट हमारे साथ यह हो गया पिछले थाई 300 साथ की अंग्रेजों की मुलामी और दो थाई 300 साल कर यूरोप के लोगों का हिंडुस्तान पर असर इसने पूल मिलाकर ऐसा कर दिया कि हमारा दिमाग खिछुडी हो अगे खिछुडी पता है कैसा हो गया जो खिछुडी पुछ इस तरह ने जाता हुँ, तो पिता जी का नाम राम दे वास है, माता जी का नाम ciones ही तो किकु कि पूछ ओ अब उन्को को पूंचों के राम fluffy जाए को करे करें मेन से ऐसी की खिचुई होगे त इस हिंको जिस हिंदुस्तान में एव्री में सेंडे उस देश के लोगों ने ताई और थ्रीपी सूप पहना शुरू कर दिया ऐसी किछली हो गए इस देश जो घोले पर सूप पहन की पैजा जाता तो और अथा सूप पनवाते अपने, और शिवा मह कर जित आँदे ने को आपने, पीजा ने केक काटने को समस्या तो यह है जिस देश में दूर से ही सैपलों किसम की में घर्या बनती हों वहां में लोग केक खाने लगे तो सिर्फ पीटने का दिल करता है कि कहां चले गए हमारा कुछ tendency ना आमरी ना चांबस ही खीचुडी लुक्त अब इस खीच्डि ना सब कुछ किछosis मिला मीं मुझक ट調 काज तो सबसें पहले के पें रखिश्टने मलुं लगता है पुछो भईया जरूरत क्या है। हिंदुस्तान में एर को कंडिशन करने की जरूरत क्या है। यह तो यूरोप परेशान होते हैं जब माइनस 40 डिगरी होगा तो एर को कंडिशन करना ही पड़ेगा। नहीं उदर जाएंगे। इसलिए उनको सेंटर एसी लगाना बहुत आव क्योंकि प्रकति के दिरुद्द है आपके। एसी में बैटकर समयरे से शाम करेंगे, फिर कहेंगे वाइग्रेन होगा, वो तो हो नहीं करना है। तो हमने अपनी पूरी जीवन शेली को, आचरम को, रहन सहन को, सब को क्लप दल लिया, मिक्स कर दिया, कुछ भी बना लिया, अब मुश्किल यही हो रही है। तो यह हर जीवन के छेत्र में लिखाई दे रहा है। अब मैं आता हूं, आज के मुख्य विशर पर यह तो गो लिखा थी, कि चिकित्साम है, और खान पान में भी यही ठिचली जो आई, इसमें हमारा सत्यानाश गरी साथ। पता कैसा सत्य पता है। यूरोप के किसी भी देश में मैंने आप से कहा कि आलू और प्याश इसके अरामा कुछ होता नहीं। तो जो भी कुछ होगा बाहर से आएगा। अब बाहर से वो कच्छी सब्जी खरीद है। पिर उनको अपने देश में पका कर बेचे तो उनको टेक्नालोजी मा करिकते हैं तो सब्जी अगर खरीदे ये तो नमग मिला दिया अबेरा आपने सब्जी घनाते समय तो वो तो दो-तिन दिन से जदा किक्मे वाली पें नमग क्यों है नगना सब्जी माग प्र गया तो ये सब्जी को टीक्णे नहीं देगा। ज्यादा से ज़गा रो दिन कि कि ये यूरोपों अर्फार का एं जिन देशों से ये बनीमिनादी सब्जिया खरीगते जैसे भारत से भारत से खरीगते अपरिक में जникомपनियां उनकर रिचती है नय है। तो उनकी सब्जी अगर वो खाएंगे तो वाहर से नमक मिलाएंगे हम हमारी सब्जी पकाते समय ही नमक मिलते हैं दोनों में जमीन आस्मान का अंतर है सब्जी को बनाते समय नमक को पकाते में जो नमक आपने उसमें लाला है। दोनों में जमीन आस्मान का अंतर है और इतना ही अंतर है कि एक तरफ आफ देशीगाई का धी खाय और दूसरी तरफ रह अंहीं ठाई रखाय वे सोधियां है उसमें, केल्शियम ने उसमें, पोटेशियम हैं, शरीर को वो भाइपरोणूफ्रेंस की आवश्चता होती है रोज वो नम्त में हैं, तो यह जो माइपरोणूफ्रेंस हैं सुख्षूं पोशकता को जब आप सब्जी को बनाते समय नमक उसमें डालेंगे, त तो माइक्रो नूट्रियंस की भरफूर पोशक्ता आपको मिलेगी और जो बाहर से नमक डाल कर खाएंगे तो वो सीधे ब्लड प्रेशर ही बढ़ाएगा और कुछ नहीं करने वाली ये बाहर से डाला हुआ नमक सबजी या दाल में कभी भी खाएं तो सीधे ब्लड प्रेशर बनाई है कि माइक्रो नुख्लियंस की जो बोशकता में रीवी ये वो नहीं में यहाली हम जो लांते से बाले हैं इसमें तो हम हिंतो़ो अ करते times में मैरी मां को कर में तेखा मेरी लार breakthrough तो दाखती थी, आप दादी को ना एक्स्पेडेशन बाइसन पूछता तो बता नहीं पाती कि और पेजडी को किया नहीं उनिवेस्सी टो गई तुवकारी निदू लेकिन उसको इतनी फंक्ष्णन वाले जरूर्ती कि नमक बाहर से नहीं दाड़ा जाता तो मेले ध्यान देना शुरू किया कि भारत में जितने भी मंदिर हैं जहां पर प्रसाथ बनता है भगवान के लिए वहां निशिद्ध है नमक बाहर से डालना हूँ बाहर से नमक डालना दाल भगवान को नहीं चरती अपविट्र हो जाती है तो मैंने सोचना शुरू किया कि ये पंदित भी कितना ग्यानवाना आती है। उसने कोई NBBS और NB का कोर्स नहीं किया है। लेकिन उसको वालू है कि बाहर से नमत नहीं काला जाता, बगवान को नहीं चलाया जाता। क्या भकतों को नहीं खिलाया जाता, दो भगवान को कैसे खिलाया ग्यान हमारे इरोप में नहीं है। को भी होटल में चले गाई है खाना जब आपके पास आएगा तो अलग से नमक की शीशी साथ में आएगी या तो नेज को ही रखी रहेगी उसमें से आप नमक डाल लीजे और ये बाहर से नमक डालने वाले हंड्रिट परसेंट हाइट प्रेशर के मरीज होंगे ही दुनिया मे पूल में लोग सकता है तो उनका हाई ब्रेट प्रेशर आया इस कद्दी से हमने बुला लिया अपने आप हमारे घरों में भी ये नमक की शीशी रख गई है क्योंकि नगल करने में तो हम उनसे पीचे नहीं है कभी अकल आया के सोचा नहीं कि जिस देश के दाल और सब्जी पहले से ही नमक दलता है वहां डाइनिंग पे मुल पे क्यों रखना तो हमने रखना शुरू कर दिया ऐसे दालना शुरू कर दिया और वह बालते डालते आदन में आगया अब हिंदुस्तान में सारे पास से 6 क्रोर मरीज हैं जो हाई ब्लड प्रेशर के शिकार हैं क्योंकि दूर्ग जाता है श loro भी और हम इस संतुलन हैं हमाहारा इस संतुलन के चले जाने से ब्रग प्रेशर के अम मरीड हो गह गएं टो लोगी होता हंबिय होता हमसरा क्या करिंदे अब भाई हो गया हो गया धो भी हो गया अब इस horrific मृस उचना शुरू किया तो अपना अपने पूत अपने अपने मुषन नगे अस में पूदागा निकर नियुक्त अपनी जरा अकर से सोचने शुन देरें कि आया कि प्लड प्रश्रम को, तो आया हमाई गल्टी से, अब वो बेल्टी पर दूसरी गल्टी दॉक्टर कर रहा है, आप रहे उसने अठारे गोलिया रटी, चार सुबह खा लेना, चार गुपर इंगो, चार साम को कह लेना, गोली ही गोल कि खिलारा एक सार, और उफर से 500 रुपर फीस भी लेना, और उससे पूछो दॉक्टर गारिंदी है, चार जी कुछ गारिंदी नहीं, जिंदिगी भर खाओ, अज़े जिंदिगी भर खानी है, तो यह दुआ क्या हुई, यह तो भोजन हो गया, जिंदिगी भर तो भोजन दवा नहीं खाले लागी जाती घंड़ी जाती लोजन चाही गाररिंगे, नहीं एक है क्या क्या ही है श्रीश का तुटा जो असको पूकल में यह जिंदिगी भर के लिए थोड़ी होती है, लेकिन हमने जिंदगी भर लगा लिया आपने उसार, अब जिंद जिनती भर को द विश्कुटी सी जान करें। हमारा ब्लग प्रेशर हाई होता है तो साधना भाता में बात करता हूं। विशेशकी की बात ने गड़ना चरदी समझते। ब्लग प्रेशर जादा हुआ तो गोक्तर के पास एकी निकलता है कि आपके शरील से पानी बाहर नकालते हैं। दूसरे शब्दों में आपके शरील में पानी बढ़ें। ब्लग प्रेशर जादा हुआ तो शरील में पानी बढ़ें। यह है। तो पानी निकलना चाहिए। तो जितनी गोली आपको खिलाई जाए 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 अब आपको यादब लग गई, अब इस आदब में से आपको दूसरी को इपनी श्रू हो गई, मांगो गाईओ चीज हो गया, मांगो अर्फराइटिस हो गया, किसी दिन लेइज हो गया, किसी दिन लेइज हो गया. क्योंकि ऐलोपरती में जो गवाई हैं, उसको ऐलोपरती में डॉक्टरन कुछ कहते हैं, कि हमारे पास घवाप कुछ निया जो भी है, वो जहर है। आतने श़िशुन है कि इस जहर को बरदाश्त करमी की, यह महत्तू की बात है, बस है सब जहर हम जहर से। अगेर काता एक बड़ा डॉक्टर है इसके साथ पिछले दो तीन साल से में बादानाब पर रहाँ एमेल के माध्यमस। उसका नाम है दिर्म औरमिश। वो इस बात को पूरी गंबीर ताल गावे से कहता है कि अलोप्रति में कोई दवा नहीं है। जो है वो सब जहर है। गारत भी हमारी कुछ नहीं है। आपको अपने शरीकता धरुसा है कि यह जहर को छेल लिए आप तो जिन पार रहोगे। नहीं जहर पार तुझे में जाओगे। दवा हमारे पस कुछ नहीं। तो आपके ही पास होगी। जहर भारत के पास होगी। तो नहीं। अब जिनके पांप ग्राइब महीं हैं जोगार कोच कि वही न देगें कुछ दवा ब्लेक प्रशन प्रशन आई गगया। उनके पीछे भूब रहाना में FBBS पढ़े हुए, उनकी पढ़े में, ये यूरोप का घ्यान है और यूरोप का घ्यान है, उसको पढ़कर तयार हुए डॉक्तर दिल को पढ़ाया गया है एक खास करेंटि वातावरान और तर्यावरान के विद्यान के, आप जानी ये यूरो और और यूरे खुचनी हो रहे है कि आप हसे या रोले, आपको समझ के नहीं आता है। और यूरोप का घ्यान के अगरी जानते हैं कि यूरोप में आपके आपसे का, आठ मीने बहुत ठंदी है, नॉर्मल टेंटरिचर बहुत कम होता है, घी को डाइजस्ट होने में बहुत मुश्किल आती है बारत में नौर्मल टेंपरिचर काफी अच्छा है घी का डाइजेशन परफेक्ट हो सकता है इसलिए हमें घी खाना तो बहुत जरूरी है उनके लिए घी जहर है हमारे लिए अमुरत है अब हम उनकी नकल में फ़स गए और ऐसे फ़स गए कि हुर एक को करा आप जल्दी किसी चीज की नहीं है और यूरोप अमेरिका में हर चीज की जल्दी है और आपने जल्दी नहींगी तो पिछो जाएंगे पिछो जाएंगे तो खतत हो जाएंगे सिस्टम ही भबन करते हैं तो इस टेंशन में हरा आप में जी रहा है तो सब्सक्राइब जाता है काम पर राज साथ बेजिए तक काम करता है जाने और आने में चार घंटे और खर्च करता है अमिरीका और यूरोप में में दिखाए लोग कि इतने मुश्किल जीते हैं सोच नह जो नौकर की तरह से रहते हैं अमेरिका और यूरोग में अप्ड़ प्रतिशत नौकर इनको नौकरी में जाना है जिस देश में साथ में आप मीने सूरजना निकलता हो वहास अगरे साथ मुझे फैक्टरी का चाली होना कितना त्रास है जब सुचो इसको के फैक्टरी में पहुझना पूछना है तो ऐसे घर चोड़ना कोटता है कि जो फैक्टरी में कमसे कम से मेरे की तूर पांच बजे घर चोड़ने के लिए चार बजे उठना ही पड़ेगा और चार बजे उठने के लिए कम से कम आठ बजे सोना जरूरी है लेकिन आठ बजे कोई भी सो पाता वहाँ तो कि फैक्ट्री से लॉटने में ही नौ से दस पजा के लिए नीद पूरी नहीं हो रहे हैं ट रहे हैं ना तो अच्छा भोजन बेख जिल रहा है ना चीजी दी बेख लगए और टेंशन इतना जबजस ता है ने वहां की माताओं पड़ेता है पुरुश और महिला पती-पत्नी हो या लेखिन ग्रेशन शुत्म में हो जैसे भी हो दोगों को नौपर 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 हुआácChen दों जनी तो भी आंगत जाना साथ बजह और जानाए काम कर जाना साथ बजह रूगा मित इसाम पर जाना है रात को भी उन्रावम उन्षित वह साहराँ जीवन को चलाडे कि दो प्रीमल मैं नवी मिलाया है ना सिंसे भी पांज उन कि क्योंकि stress और देशन इतना है करें क्या तो बती बत्नी अबने जीवन की सारहां क्रियाओं के लिए भी एक एक हफ़ते पंदर पंदर दिन उंतजार करते को इन छुटी मिले बरबूर मीट लें उसके बाद कुछ करें ये तो उनकी बेचारगी और उससे भी बड़ी बेचारगी जब छोटे बच्चे हो जाए ना तो और भी इस तक लिए बच्चों को भरबट नहीं सकते दोनों को काम के जाना है आया घर में पार लें ऐसी हैसियत नब्बे प्रतिशत लोगों की नहीं आया को घर में रख सके किराई पर ऐसी हैसियत गाली चलाते हुए निकलती है उनका चोटा सा बच्चा है गाली की जो सीफ होती है नसीफ उस पर फबड़े से उसको बांग के रखते है क्योंकि बोड़ पर रह नहीं सकते है तीन महिने का बच्चा है एक महिने का बच्चा है जिन ला रहा है गाली की सीफ से बादा हुआ है स्कूइट से वाली दौर भी जा रही हो उस बच्चे पो चोड़ना है इसका आपने ही तो चोड़कर आप ढाना है अद्धिडियों अधिक फिर शूट्व को चुड़कर आना है अई एह जो गोनोच में है बच्छा ऑैसा टेंशालि उता है जिलक्तर नहीं कि Sback बच्छा है तो इसा तेंशन देना किippis गर्ता नियुगक कईकर नहीं रहे हैं जाना जिन्ता बार, सारीस देवान मुखब में करने को तहिया, सामने से आपके बच्चे को उठा के छाथी से चिपता के ले जाएगा जैसे उसी का बच्चा है, दिन पर उसको अपने बच्चे की तरह से गले में लगाएगा, शाम को सम्मान से वापस दे जाएगा, वो कहेगा जि अश्चा है, एसा सुख का जीवन इस देश में, अमेरिका और येवरोप में कहीं भी चले जाएगा, जो भी को कपड़े देने हैं दुलने के लिए, तो घर कोलनी आदा, आपको जाना पड़ेगा, प्रेस करवानी है, घर कोलनी आएगा, आपको देखे आना पड़ेगा, यहार ये सब कुल घर के दर्वादे पर है, और चिल्ला चिल्ला के बिचादे देखे जाते हैं, बाबु जी भाजी है लो, सबेरे भी आएगा, शाम को भी आएगा, और दोजार करवी बात सुनागी, तो भी उसको रंदे हैं, दूसे दिन फिर आएगा, तीसे दिन फिर आ कि बार बनाने वाला नाई धर में आकर बना चला जाता है, अमेरिका मा किसी को बोले तो बते हैं, तो बोल नहीं सकता, कि नाई धर में आकर आपकी दारी बना जाएगा, यहां सब कुछ अपने पास है, फिर हम पागलों की तरह से उनके पीछे लग गए है, यही हमारी जैसा अपना परिवार की बनाना शुरू कर दिया है, योरोब में पती पती अलग रहते हैं, तो हम लागी मादा पता से अलग रहना शुरू कर दिया है, थोड़े जितने वहां भी अलग होना शुरू हो जाएगा, तो जोएट फैमिली थी थी, अब इस देश में जोएट इस देखने को नहीं मिलती हैं, जिनों की अर्फैमिली, सिंग्यल फैमिली, सिंग्यल फैमिली में इतने परिशाने अपने बच्चों को बड़ा करने में, दादा लादी का प्रेव नहीं, माना लादी का प्रेव नहीं, मौसा मौसी भूपा भूपी का प्रेव नहीं, और तो दादा प्रेम से सिर्फ हाथ फिराता है किसी बच्चे को उसका इस पर्श का सुख है वो अमेरिका के किसी बच्चे को लेगा आप जानते हैं अमेरिका के बच्चे इस पर्श के लिए तरस्ते हैं मा का इस पर्श नहीं बाप का इस पर्श नहीं दादादी नालवाणनादी को कोई कलपना नहीं वेकर्ता और जिस बच्चे पर व्र्पृम से रादा जादी नहीं प्रे रहा है तो बड़ा होको तो माइकल जेक्रशन बनेगा या तो प्रेव पर बंदूच्सों चलाने जादा तर बच्चे वहां के वईयंस में हैं, हिंसा में हैं, और बर्यरेडी में हैं, और अफेका व यूरोप देजि जेलों सब्तर प्रविशक कहते हैं, बड़े नहीं है। इतनी हिंसा है जिए जिए भी हमद्ञने हैं। मा की गरंगोर का जिसको एहसास ने, बाब की इस्परश का जिसको कोई अंदाजा ने, वो तो बड़े होके डाको बने, रहत बने, चोड़ बने, उचक्का बने, मिच्चा लखंगा बने, यह तो बिल्कुल संभाव है, असंभाव कहा है इसमे, बच्चे भाई वहन की पमित् इसलिए बन दे हैं कि अपनी माता उसे पडाद करकिया और अंद्यार ने, बच्चों हैं, आको सुनके रहामी होगी, अमेरिका एक ऐसा देश है, जहां धुनिया में पर क्रेपिता सबसे जादा पोलिस है, वहां हमारे भारत में दस हजार लोगों पर एक पोलिस है, एक अम कई होना ज्यादा प्रवेस है, फिर भी अमेरिका में दुनिया में सबसे ज्यादा प्राइंग है, सबसे ज्यादा वालियंस है, एक बिनेट में सबसे ज्यादा बलाप्रार दुनिया में अमेरिका में होते हैं, एकुरेट मे सबस्यादा शूर्कानी की वेटना में होती है एकुरेट मे सबस्यादा हरड़ी तेटिए अपॉर्रवी करते। तक वांगे इतुनी है कि सड़क पर गाली चले तो बता नीं चलता अनुद आणा पर करति दो को लिए हैं धिनी सिलगतेजुए कि अच्छा में कि या इन दोरीय जो इन आता है हम इंदुस्तारियों के देश में होना अ कि नहीं है क्टे के लिए खड़े हैं सज़ग बार बार गाली आपर नीचे उलती हैं तो पीट वोता समझ से आता है तो अब बहां के लोगों ने बोलना शुरू किया है डॉक्टरों में कि भईया हमारे देश में 90% बीमारी साइको सुमेटिक है अब ये सत्य सुईकार काई है साइको सुमेटिक माले जीवन शेली मैं से उत्पन में रोग तो अब जीवन शेली बदल नहीं सकते जोगी पर्यावरा और करती हैं उनकी ऐसी है नहीं तो बिचारे अविशक्त हैं इसी में डोगने के लिए और मरने के लिए मैं आप से रिवेदन करने आया हैं कि आप इसके अब जाते हैं तंद्रुस्त रहना चांके बेना दवा के जीवन शेली बदल दीजिए अब यह अबर्पार यह जीवन शेली है हमारी सब देसे लेकर शांतर इसको बदल दीजिए भारती अबारी जीवन शेली में आजाए आपकी 90 प्रतिशत बीमारियां ऐसे ही चली चली जीवन सिर्फ अपने लिये नहीं है अगर अपने लिये है तो वो पुशू का जीवन है परमार्प के लिए यह जीवन है तो बागी दस प्रतिशत बोगी इसी नसरी कर जाए जाएंगा तो आप में जाए करना है सबसे शांगत आप एक लिस्ट मनें लिए तुछ में और देखिए कि कहा कहा आप भारतिये और तहाँ योडे कि पार्टिय नभाज जाने नहीं तो कहां से सुरू करें सबेरे सोकर उटने से शुरू करें तो भारतिय है या यह अगर आप सुर्य नभाद उठधें तो आप भारतिय ने इस तो रूजना सुमझ दिकर दीजिए यहां से शुरू हो जाएगा जल्दी सुमय उख जाएए शूर निकलने से पहले ज़रूर उख जाएए रम्ह महुंत इस देश में सबसे अच्छा माने लाता है जो सुमय सारे तीन कौने चार बुझे शुबू हो जाता है सारे तीन कौने चार पर नहीं उख सकते तो सूर निकलने से दस-पंदर मिनिट प समय निए जिए भहरत पें शास्रें षष्योन्े मुं ने लेह अजारों नागों साई परेक्षा के बाद का किस सुबह से अच्छा पूरिष समय न है तो सुने के सबसेुत जिए काम करें इस ठीर करना है देर्नाए सबारी में की जो grad इना में जाना है जो करना है वी सुबह पिर आगे तो है थोड़ा आप नाश्ता करने के लिए हैं तैयार हो रहे हैं इस्ना शुवही कर लिए क्योंकि अधार के आयुवेद शास्त में सुवह का समय ही इस्नाम के लिए सर्वोत्तम है तो इस्नाम सुवही कर लिए ध्यान रखे बादवर्ट विशी का एक सुथर है बादवर्ट बहुत्ति हुए हम शाहिदे एक नम जानते उनके बादे ने क्योंकि पचार पंगा उनके बाद चर्पोश और शुषू उनी की क्रेट से कटेवर्टे थे बादवर्ट था है यहां तो है ने तीन महान रुषी मांगे जाते हैं चर्प, शुषृत, बादवर वैसे तो और भी हुए, बाव रकाष थे, विगंट्यू थे, आड़ी आदी बहुत थे, लेकिन इस तीन को सरवॉत्तम माना जाता है, जैसे हम देवी देव काम मानने ना भ्रम्मा, विश्रु मनिशु वैसे ही है चरप, शुषृत और बादवर्ट, बादवर्ट का सूत् संस्क्रिट में है, मैं लंबा ली करना चाहता है, सीधे शौट में बताता हूँ, कि इसनार करना है तो सुबही करिए, और ठेंडे पानी से करिए, गरब पानी से कभी भी मत ना लिए, और चरप ने, सुषृत ने ये कहा है, कि ठेंडे पानी से इसनार इसलिए करना है, कि ह बहुत कुछ को दोंग को तो बरकपानी से नहाने की छूट है अज्धन अगर आप स्वस्क्रा जिद्न निभर स्वस्त रहना चाहते हैं तो थेंफे पानी से नाएए और यद कि आप थेंफे पानी से नाएगे तो शरीफ फुल उसको बैलेंस कर लेता है शरीफ नहांता इक उसको गरंस करने के लिए शरी में हाई वो खेले मस अपने आप सक्री हो जाए और उसकी क्रिया अपने आप आपको थोड़ी दिर में आउसर कर देगी, बैलेंस कर देगी, गरियादी में नहाते हैं घरब का नहीं सब, अभी कुम्ब चबराएं इनाबार में, सब खंगे पाल अभी को थीव हो गए, एक स्वामी शिवानम देखे अब जीवित नहीं है, योग के बहुत महाल मने दवान दरती थे, उनका आश्रम, उनके रहा मेरे विटाजी जाय करते थे, मेरे माताजी पिताजी उनको अपना गुरु मान करें, तो मेरे विटाजी माताजी ने बताया कि स्वामी जी कि आप बहुत पार ऐसे हो आते हैं जिनको बुखार आ रहा है, सर्गी टुकाम हो रहा है, तो स्वामी जी कहते हैं, जाओ फिर गंगा में धुपकी लगा क्या हो, तो बिचारी परिशान हो, तो गंगा, और वो भी रिशीकेश्की गंगा, यहां कि नहीं को आते हैं, जाओ खिर गंगा, रशीकेश्की गंगा, पानी दारों तो सुन्द हो रहा है, तो स्वामी जी कहते हैं, तो स्वामी जी जाओ, पर एक नइ तीन लगा क्या आना, और घर माता पिता बताते हैं, जिनको भी भेजा गंगा में धुपकी लगा में, गौट के आई त कोई दूसरा सकते हैं यह शरीर को अपना ही बैलांस मना लेता है तो यह थेड़े पानी से नहाने करें वाज है इसलिए घंड़ार प्रिपी लगाना है अगर थेड़े पानी से भी नहीं नहाना होता तो ऑफ कोई आयूचर सकीर नहीं बोलता आपको कि गंगा में नहाओ हो तके घर में आओ एक पानी आओ करो और करो और देंगे नहाना फेंदे पानी से ही पीना फंदे पानी आदा पानी यह अगुड़ता शुक्त है खंदगा पानी होता है इस फंदे आदा फिरा बालाख दालेंगे, और बालाख दालेंगे, चिल्ड वातर फिर पियेगे, पिर मैना उसका परिया भी देखा, योग में जितने लोग फ्रिज्का चिल्ड वातर पीते हैं, सबेरे संटास घर में जब जाएंगे, तो एक एग घंटे बाहर ही में आएंगे, अंदर ही बेखे सब्क vanishे दोलेंगे, पूछो वातर ऊक्राज पीतागे, पीज बैगले, इस वी किया दोलेके देख दोल कई गरंते हैं, तो गने नियूस्पेबर मैं आना खलेتुत, क्यों पверनेके, क्वाशक देखा ही मारें लगुत हो नहीं भी नहीं जाते हैं, विचारें लिग गभी ग मैक्सिमन यूरेप और अमेरिका के लोगों को मैंने देखा उसे सौस्केशन है कबजियत है और इतनी कबजियत है कि दो दो दिन पेर साथ नहीं होता तिन तिन दिन नहीं होता और इसका और नहीं होता है एक्तम थंदा पानी पीजिए और पानी नहीं होता तो अपने भारत देशन होता है तो अपने भारत देशन और यूरोप में थोड़ा अंतर है सब्सक्राइब करना है वह बहुत जादा होना चाहिए है भारत में क्योंकि यहां जो अगनी है ना पेथी जट्रागनी इसका संब्द सूरी के साथ तो सूरी जैसे सुबह उता है अगनी प्रदित हो जाती है तो इस समय आप जितना ज्यादा खाई है उतना ही आपके लिए अच्छाया तो आपको इसरन सूर्टर के सब्दा को याद रखने को तुछ तो सुवह का लाशता राजा की तरह से करिए धर पेट कराई जितना खा सकते हैं सुबह खाइए और दुबहएं का खाना उससे कुछ कम करिय को और शाम का बेलकुल कम करिए सुबहे का खाना राजा की तरह से खाएंगे, दुपहे का हमा साधरन नागरी की तरह से रात का विकारी की तरह से खाएंगे, रात को कम से कम, दुपहे को मीडियम और सुबहे सबसे ज्यादा, माले आपका breakfast heaviest, lunch, medium, और दिनर light, ये करमपना है भारत, क्योंकि प्रकंति और प आपको तो खाना कम खाएंगे या बिल्कुल मत खाएंगे, तो बहुत अच्छा है, तो आगर आगे चलें, खाना खाएंगे तो भारत की पद्दिति और परवपरा से खाएंगे, जमीर पर रेक्टर, आसल की स्थिति में जो सुख हासल है, ये सबसे अच्छा हासल है, ये पड़े और पर काते हैं कि उनकी मजबूरी है, मजबूरी उनकी क्या है, क्योंकि ये पेल के जो भुटने हैं और कमर, ये सभी जॉइंस हैं ये बहुत कड़ा थी, तो आपे ठंड में रहते हैं, आपे छोड़ा एक्स्परिमेंट करिया जा था, एक बार मैंने बरफ की सेल लगा दी चारोगा, और उसके अंगर लेट लिया, और थोड़ी देर के बाद को उठा तो सब कुछ अकड़ गया था, तो मैंने कल्पना कर दी कि ये ये यूरोप बादे बिचारे चारोगा परफ से घरे, आठ बहिया ऐसे ही रहते हैं, तो सब कुछ कड़क है उनका, जॉ अपयस कड़क हूँ में, तो आसाणी से फोरड ही होगे, तो इसलिए वो या तो आठके स्टेञी में काम करते हम अँवरोप पे किसी भी ऋफट्रीव में जाएंगे, लोग खड़े हो जाए ही काम करते हैं, जो बैठ के कॉछ कम मह करता, सब खड़े हो ने के काम करते हैं, तो दिन बारा हिए रिए स्वैन्षे कर नहीं संज है, तो दिन बर खड़े रहे हैं, हमारे वीयन्ष तो बहुत भी सौफ T हमारे सब कुछ सौफ है, इस्किन भी सौफ T जॉइंट भी सौफ T हिंटुस्तान के हर आजनी ऊड़ियान्ष्टन Ono छोफ T तो हर असौस्ट है तो बार बार इसमें फ्लक्सिमिनिटी बनी रहे को उतना बैठना चाहतु रहे तो बैठ के खाना खाना ये आल्की पाल्की मारके तो अच्छे से आप करें तो जमी पिखाना का ये गाइनू टेबल अटा दीजिए बहुत कोस्ली है दोनों हिसाब से बीमा ये स्फेरफुट जमी कितने की है बिलाईगे तो पचीस स्फेरफुट अपचीस में बॉला करता।। साथ जार पानकी से रुपए का खर्चा मने इंकम आपने लौक की हुँ है हर दिन की, गेड का तो लुचा, काम नहीं आ रहे हैं तो बुजगें, क्या पुर्खता है हटार दीजे इस जमीन पर खाना खाये फिर जमीन पर बैसे ही पानी पीजिए और जमीन पर लेठी इस देश में ये तीन चीजों के बार बार कहा गया है जमीन पर खाना है जमीन पर ही पानी पिगाया जमीन पर ही सोना बैट पर सोना भी अच्छा है तो दीरे धीरे हम यूरोप से भार दीज़ा में आना शुरू करते हैं और आप देए कि आपकी भीमारिया चुप्चाप शबीर से भिदा होना शुरू हो जाए कि और इसके लिए हमारे दोश में सबसे अच्छा शास्त्र कोई है जो मैं कुछ बोल रहा हूं यह मेरी अपनी बात नहीं बहुत रहा हूं यह बाते बहुते हैं बस इतना ही अंतर है उन्होंने सब कुछ संस्कृत में कहा है मैं आपको सीधे हिंदी करके बता रहा हूं बागवार के निशी किताबें हैं महारा चाझर लेड़ और दूसरी शबुस्त रहे दिनीамें आपस अनके कज़न हैं अश्कानी संग्रे भी बिलती है, बाद रख इसके लेकर है, इनके सूत्र है, छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे, इनका आप पाधन कर देचा, बाद रखने के सूत्रों को मैं आप से बता देता हूं, उस्तफ जब आप पढ़ें तब पढ़ लेगा, दसमत्र सूत्र तो आपकी जीवं शरी में से स्वस्त कैसे हो जाया, नेरोणी कैसे हो जाया, रोगमुक्त कैसे हो जाया ये इसनस समझना आजाए। बार्कर जी कह दे हैं.,' kchana कभी भी खा हैp, जमीन पखाएं hello a couple done, a Large bite खाने के यह हमें भोलते हैं कि खाने के साथ पानी मत बिज़े, न्यार्चो अ क्फाथि में बिए ईस होता है, कि खाने की कम से तब गहनते बाद बेर गहनते बाद पानी पेंगे तो यह बहुत इमर्जेंसी हो तो इसके एए सूथ यह है जी एक धान्य से दूसरे धान्य के बीच में जो आप करते ना, टांसफर्बिशन, मालिए आप यह की रोटी खा रहे थे यह दान्य, अब आप करा ंती है कि इतन कई चौन करने हैं तो एक घ। पानी पीके शूल करें यह टूसरी अनुमति है ला ये बीकर घर भर थे पुमा बरखेश पीमा यह बॉत अ यह है और आप रह जहने कि आखिक दुड़ी तो पानी पी के लिए अफीनोंति होगे और अंनी शांत हो जाएगी तो फिर खाने का पाचन नहीं होगा तो खाना सढ़ेगा सढ़ा हुआ खाना सेकोड़ों कर रहा है खाना पचना चलिए इसके लिए आवश्यक है कि आप पानी एक गड़ गंटे बात की मैंने देखाए जानवर जितने हैं प्रकर्थी में यह सब बाल घंटे के च सबस्ति है तो आप तो समझ जाएगे हमारे व्यादवरों में सबसे मुर्ग भैस मानी जाती है और उसको भी बाद रटकर का सूत्र समझता है तो आपसे समझ लिए आज से इसमें आपको बहुत बिनम्रता पूर्वा कह रहा हूं कि आज से आप यह शुरू कर दिजिए आज से तीसरे दिन में आपको इसके असर आज सबसे पहले आपका यह बेड़ी का दर्द चला जाएगा अगर है तो सबसे पहले तीसरे दिन से चारवांच दिन के बाद आपके घुट्ने के घर्द में कमी आजाएगी आज 10 दिन के बाद कमर का दर्द कभा जाएगा पंद्र में के बाद और गुट्ने का दर्द चलाएगी जाए तो बहुत आश्यक्त करना आपके से तीन-चार दिन में शुरू हो जाएगा आज से शुरू करते हैं मैं यह काम सारों से करा और इसका आख मुझे यह है कि कभी वक्ते पर पास जाने के जिवर्द की कभी जाता हुँ हो तो ब्रद जोशर नामल है शुगर नाहुमल है गाइग इलस्ताइग नार्मल है कोई तक लीफ नहीं है आपकी करते हैं कि बहुत सब्सक्राइग खाने के गए घंटे बाद पानी बिना यह चरक सब्सक्राइग दूसरा सुट्र है वो नैच्रोपैटी नहीं है अब आपके में लिखा इसको कि पानी कभी भी भी ना हो तो भूब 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 भर के पीना है गबेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगे सब्सक्राइगेगेगेगे पानी कि दोःग यह उसके दोरको आपके नहीं है और बैसे पानी पिले के सबसे अच्छा झिया विए इसको घ्माएं पिर पीचे जाए तो थोड़ा पानी पिया सिंद करके पानी पिया तो राग कजा तंदल गाएगी तो पाचन बहुत अच्छा होना है और इस लार्गे में सभी ज्यान संदाने मनें आयिवीजियान वाले जें कि वाफच वियर्भी तकफ तीक तीनों हो संतुलन रखने में इसकी सबसे घ्रूमिका है तो इस घ्रूम अन्दर जाएंगी वाफच पयान के मारा को नहीं पढ़ने हैं और जो बीमारी है, तो चीप होना शुरू हो जाए, सिर्फ सिर्फ करके पानी तीजरा नियम है, पानी को भी में पीज़े तो फेंटा मत पीज़े, मौंब पहले ही बता चोगा, हल्का गरम पानी पीज़ाओ, आप बोले कि गर्मी है तो भी अच्छा है हल्का गरम पीए, नह चाहे से नहीं, काफी से नहीं, घिरी से नहीं, सिमेरी से नहीं, तесफ म बापो से नहीं पम सब्सक्राइब जदी मत मत काइए जबनी चर्राइब कोजिआ मणने शुक्त सब्सक्राइब एण डात है 300 आगे 22 वर किर सब्सक्राइब कोई fluor ही दात हैं तो एइसा खाना खाजा जसको This ओर मतलब में बिचली खाया की था या रोग पीजे या तो रठा या जो कुछ ऐसी चीजे जिसको चबादा ना पोले भीना जानत वाले गूँ था धे जहां पर जाहत है चबाते है और एक दिन आप जी चबाते समय तीन-चान दिन के वादे आधे से परजाएजी अपने हा ध ये लियम विशेश है, ये वास्तू से भी जोगा हुआ है, आयों पे इतनी है, ये लियम है कि भोजन करते समय आपका मून, अगर पूर्ब की दिशा में हैं तो सबसे अच्छा, सूरी की दिशा में हैं, सबसे अच्छा, नहीं कि बागी तो ठीक है, मजबूरी में तो कुछ अच्छा तो जोई है, ति आगे का इत छोगा सा नहीं है, कि दुबहर को खाना खाया, तो बीस मिनट के विश्राइटे लिजिए वाम खोख्षिवा, वाम खोख्षिवा ले, ये जो लेफ साइड है, इसमें लेज जाएगा, बीस मिनट, और उस बीस मिनट में नीद ले ल साइड एक छोटा सा नहीं है, अगर खाया को खाया थोड़ी दिए, अगर जिश्राइसन ना बेठा तो बहुत हुचा है, बहुत हुचा है, जो भाम कुख्षी में कर सकते हैं, उनको बज़रासन जरूर करना चाहे जो पहर को, प्र आगे का नीए है, आप बिश्रांती है, तो सिर आपका हमेशा पूरो में या दक्षों में रखे हैं, आइजर रिस्ट और साउथ, नौ्थ और वेस्ट में सिर्ख करके कभी मत्स हो जाएं, नहीं तो नहीं कभी भी अच्छी नहीं आई, इसका संबद है प्रनुत्वी के इत्वा कर्शेंस हैं, आपके उनबर कम से कम बढ लगे, तो नीद अच्छी से अच्छी आते हैं, तो इस्ट में ही ये संबद है और साउथ में ये संबद है, नौ्थ में संबद है, और वेस्ट में नहीं, आप बच्पर में याद करता हूं कि मैंने बहुत सारे घरों में लेखा किसी की म्रत्य हुई, तो तुरफ बच्पर में चलता, मरने के बाद ही उत्तर में क्या जाता है, इसलिए उत्तर में सिल करके कभी मत सोये, ब्रत्यों की दिशा, माने धल्गी ब्रत्यों आई है, बिल की जीवन जीना है, तो इस्ट में और साउथ में, और बहुत अच्छा सूत्र है, बाग बचता संस्किल मे जैसी यह इंदी बताता हूँ, बाग बचती जी कहते हैं, कि ऐसे भोजन को कभी मत खाये, जिस पर सूरी के प्रकाश का और पवन का इस्पर्ष ना हुआ हो, सूरी का प्रकाश, पवन का इस्पर्ष जिस भोजन को नहीं हुआ, वो कभी मत खाये, बाग बचता ये बात हज करूर साल पते कए ऑर आज कि शताब्री को समograf कर दिकशे नहीं हुआ ऐसा एक ही भोजन होता है व्रिज में रखा हो शिर मोच अपकर यह उचिक्व里क में नहीं जाता है अन्य aha हुआ होगा जहें दुनिया मोंगता करें और ऐसा कुछ इस भी बनाई दिन गशीद जो भोगों के बीमार गरें इसी अब बोला है कि सुर्प्रकार्स जिसको नहीं हुआ ऐसा भूजन नत करियों निए फृरिज का खाना मन खाएं ताजा ताजा बनाया हुआ खाना का ये खाना बनाया और फिर्टे बे खाये नहीं सबसे अच्छा ये फ्रीज में रखे शांको गाना तिर शांका अब लगता है ये आप फूट बीमारिय के करफ जाना चाहते हैं अज्या ऐसे बावगति रिशी के दो हजार निया मैंने आपको दस बारे बता हुए दो हजार मैं आप उसे शुरू करिए अगर आपको भजा आए तो आगे दो हजार में बताने आओगा इसना में आपको रुश्वास देड़ा लेजिए मुस्के लिए आपको जैसे राम जखा होती है ना ऐसे स्वास्त कथा करानी पड़े मैंने एक बार यह बोला है बहुत पहले स्वास्त कथा में उसमें 40 घंटे लगते तब 2000 सूत्र समय तो 40 घंटे रहों होगे रोज की बेटे सुनों तो जारे दिन चेहें बारे दिन चेहें तो इतने निन में राम कथा होती है तो कभी आप तेटरो भुगाई वाले के हम स्वास्त कथा कहाएंगे राम कथा बहुत होगे एक बिकलता रावर और कंसों की संख्या बढ़ती है रावर और अधुन है तो यहां लोगां से विंटी करता हूं कि भाई स्वास्त कथा तहना शुरू करता है तो इसे कब हम अपने लिए को कुछ कर पाई तो अपना जीवन सुखी मनाईगे अपना जीवन जिवन जिवन को इसलिए राव dwell जी ने कहना शुरू किया स्वास्त तध earlier और सब समी जिए करआगे सब चब तो मुझे बहुत जाता है, गाठिया का इंसे लगाता है, घारिम ज्या है, शायद उसकी जरूर रखे है इसको, इसलिए ना, तो मुझे ऐसा लगता है, यह स्वास्त तथा आज कही जाए इस देश में, तो शायद जादा इसके से अच्छे परिणाम मिखलेगी, तो हमसे तो रोजी हो, तो कभी दुबारा आप रख सकते हैं, यहीं आज देश में लगाता है, चाचार गेंटे, मैं बाद करूगा, उसके में स्लाइब्स प्रोजेक्शन बनाए हैं, एलसी जी प्रोजेक्टर से बढ़ी स्क्रीम पर मैं उसको देखाता हूँ, बामवर्ट का प्रोजेक्शन बनाए हैं, अब यह आग्री हिस्सा, मेरे लिया ख्यान का, कि आपके अपने घर में, जो कुछ भी है, वो सब और शदी हैं, इसका ध्यान रखिया आपर, भारत में ऐसी कोई चीज नहीं है, जिसका और शदी ये गूर नहीं है, आप जिस घास कर पैर रख क का भी और शदी बनाए है, हर चीज का और शदी बनाए है, क्योंकि इस देश पर सूरज की बहुत महरबादी है, सूरी का प्रकाश भरपूर है, इसलिए जो कुछ उंता है सूरी के प्रकाश से, कुछ ना कुछ भिशेष्टा लिये हुए रहता है, तो अगर आप इसको करें, तो 12% से ज्यादा और शदी का महत तो नहीं हा, बादी 81% भिशेष्टा है, ऐसे खाना, अप खाना, कितना खाना, किस के साथ क्या खाना, किस के साथ क्या थाखना, यृ रिक आठाओर की जू बात है न, ये एती-एक परसंट है और अउरवेद ने, सिर्फ बार्य प् कुछ शुआथ को से की का रमी दूसरे के विविकड़ान एक पुर। दू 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 दही सात्कूने खाना जो भी और नहीड कि और नहीं खाना नहीं त Unisते हो जो दूसरे के शना, सब्सक्राइब कर दू दूसरे के भी तूक्रीट्च जो दूना दू दूसरी भी पड़ी कि अगिजन कर दो कि और दी कमीं भी साथ में नहीं आयरवेत में इसको बहुन निश्द दो कोणा है कि मुझ की दान नहीं खा सकते हैं धुल में चलता है उड़की दान के साथ दहीलको नहीं चलता और यह वाग मैंने एक ऐसे बहुते के मुझ से सुनी जो है तो यज उनों दिएना्टाइन वे जो खड़得 लिए मुझे श्वास में हुआ जाई गीज़कितना गेज़किन थे जो यह जह लीए बद पुर्पर लिया की तो उनोंने मुझे बड़े खिना दिया और दही के बड़े के लाई। खाते ही फिर प्लग प्रशर चट्की आप, मेरा ब्लग प्रशर हाई था। तब मुझे भरुसा दो अधिए। और उसकील से मैंने साथ को गोलना खिलो किया। उर जो यह रोज खा रहे फोने बन पिया तो तुम महसुस करते हैं इसामागा अच्छा लगता। तो उर्र किर रही मत खाए, उर्ट गीसात में न मत खाये, दू दाही कभी सात में मत खाये, जब खुर जाहर कि आगे की एक शरणी है, माता हो भी हिखेश्फिल कभी मत खाये। एक बार में एक ही सब्जी खाये। एक बार में एक ही सब्जी खाईए, लौकी की सब्जी है तो लौकी की ही खाईए उसमे आलो भग में लगो यह हर चीज में आलो बिलादा यह जुरो पालो की मल्पूरी है क्योंकि उनके पास आलो के अलावा कुछ नहीं है और विदेश। पर लूट और शुरु तृट कभीवे सक्साइब थे और सुनाघ्ट करें घी ये अल번ु ऑलो आप मत करें घुला दारी है। यह तरह को आपके पदो जोए क्या चब और प्रत्ड इख करें खुतिया। मान भाती की सब्धि यह कंदु की शबजी और थेसी नहीं कि ताहलगे से जिए धुर सब्भी करें डूसरी सब्ण हंदि टीक एन कि लियुक्त म जो साथ ही और इसकें कैसे घुल खूल कुछ सबस्पाइश पताजिए और二 में सबस्क्राइब कर दिश्मीन इस कं кадुछ सेजिए अबस Сबस्क्रादस किली थ। आपको समझाना चाहता हूं कि सम्मेडिसिन आपके पास है ऐसी कोई चीज नहीं है जो और शदी नहीं है हम उसका उपियक करें और शदी यह मुझत में तो आप बोलेगे जी क्या-क्या है एक बार मैंने रसोई धर की सूची बने तो मैंने लेखा है कि उसमें 108 गवाएं गरीब से गरीब घर के रसोई में भी 108 गवाएं आपको उनका महत तो मालूब हो तो कि किसमें क्या करें अब वैसे हम सब रसोई में मसारे इस्ते बार करते ही हैं वह वास्तर में सभी और शदिया है उनकी दूसरे स्वरों भी हैं उप कि सुनदर होथा अश्तर वहां के शरीर में वाद बित्र और कॉफ तीन असंतुलन है आई लेक्टे हिसाब से तो बाद और कॉफ यह जो सन झुलब हैं सबसे अच्छे करीके से थीख करने की तागत मैंती जाने वाद और काफ यह वाद के जतने असंतुलन है जैसे गड़ में बजब कर रहा है मेंहें सभी जॉइन्स में आपको प्रस्टी वारत हो गया है अर्थ्रयक के सो गया उसकी ऐस सभी मेंधी दानें से सबसे अच्छा तरीका है उसको पारी में डाल दीजे दाने को रात पर रखता रहें दीजे सब ले उठके पानी मों पी लिजे पीछे से दाना चबाकर खा लिजे फिर आप देखें दीन दो से धाई महिने के अंदर आप ये बात की सब तक्लीम से आपको लगेगा कि कतम हो है और बार के साथ कफ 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 के लितने भी रोग है उसमें भी बहुत अद्बूर काम करता मैती का दाना की कफ के रोग क्या है आपको बहुत मोटा पहुँए जरूरत से ज़्यादा आपका बजन पढ़ गया ये कफ की तक्लीम है मैती दाने से बिल्कुल ठीक होती है बजन अ आपका बजन कम होना और तीन समा तीन महीं ने नॉर्मल कर देता सामा ने रूप से जितना होना चलिए वहां आ जाए बिना किसी और दूसरी तक्लीफ लिए कफ के और बात के और भी कहीं हो गया उन्में से एक है कॉलिस्ट्रोल बढ़ गया ठाइब स्ट्राइब गया दॉ आपकी ताकश नहीं पैसे नहीं ऑपरेशन करा देके तो सीध्य आप बजी दाना कानख शुरू करते हैं तीन सारे तीन महीने में आपका बीर डियल एक दोना फीक करेंगा एस डियल को बढ़ते हैं रट्र के जितने भी दूशा है खून की खरावी के जितने भी रोग हैं स कित बात और कफा का कि मैं पहने जितने भूडा चाहतких एक तर्फित्यादार जाहते हैं मैं आप पलताना नहीं को पेट्यों नाहीं अभुषगी है त्रिफला चुओं को बहुत अच्छा है अधुबत है करते देखे अधुबत है लगाता है थोर दिखे अधुबत प्रिघ्वाम आपको देखे आपको लगेगा कि आप 10 सान कम उम्मर के लागे है कि अधुबत अधुबत कि अधुबत कर लेगा कि ओना है त्रिफला से अधुबत बाव इस को आप युखाईए प्र दो पीखाने का नियम यह है कि आप इसको अगर बुर्फिसांत मिलादे खाएंगे तो अच्छा रहेगा, अकेला खाएंगे तो शरीम में आदद पर जाती है, फिर तो बिला ट्रिफलाचून खाए अच्छा ही नहीं रखा, तो आदद में डाएंगे, क्योंकि एक मेडिसन है, भोधन नहीं, घ्यान इस बात का रखनी है, आदद नहीं पर दीजिए पर जाती है, तो इसकी आदद ना पढ़ें, इसके लिए एक सामधाली रखिए, थोड़ा गुर मिला के खाएंगे, अगर शहर आपके पास में और तो पर जाती है, तो गुर मिला के खाएंगे, बहुत अदबत है, मैंने एक ऐसे पेशन को ठीक किया है, बाबा जो भावा एक रिसर संटर के एक साइंटिस के लिए परमानुसंदी को स्की शपर व्याख्यान था, तो व्याख्यान के बाद वोगों थेमे से पूछा, राजी को युछ मेरे शरीम में कुछ तक्रीफ है, मैंने पूचा क्या, तो अंदर ले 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 शो उतारा, पेंट उत बाद देखा जगे-जगे धाओ तेको उनका पताता था उसमें से, कपसे है तो नंका, बहुत समय हो गया, बहुत इलाज किया, जी कि महीं दूराए, क्या करूं, क्या नी करूं, तो मैंने उसे का यह चीच तो हो जाए, तो उनको लगा कि मुछे जूप बोल रहा हूं या तो उनका देखे मुझे छूप पूजे कि जबलत नहीं मैं साइंटिस्टू। आप अगर बतागो कि यह होगा तो भी मुझे कोई गव महीं। उनका मैं आप से घंगीरता से कह रहा हूं कि नमृता पूर्वर के रहा हूं कि यह रहा हूं कि यह को जाएगा। क्या करूं और मैं गां सिर्फ तृफ़ला चूओ खाओ और कुछ मुझे हूं कि शहर मादा कि खाओ। उसमें भेजा है छपने के त्रिफला चुओं की ये तानित है तो उनका चुत्ती आगवाई के हम आपका ये लिक छापने वाले हैं तो उनकी ने छपेगा लंदन से निकलती है लेंसे और डॉक्टर जितने हैं दुनिया के चिकित्सा गोर्ड की जगत की ये सबसे प्रतिश् उसमें ट्रिफला चुओं पर छपेगा कि ये असर है रेडियेशन का पोई भी महीच किसी भी दवा से ठीक होता नहीं है और ट्रिफला चुओं ने ठीकिया ऐसी पाकत है ट्रिफला चुओं तो आप रखिए अपनी धन इसका उप्योग करें ऐसे एक्ती सिप जी खाने बा पानी पीजे और पानी पीजे कि वह बले के नीचे उतर जाए ज्यादा नहीं जी सबेरे खाई आपको इसका असर बहुत पढ़िया है रात प्रिफला खाये को दिक्त नहीं है लेकिन रात में खाया हुआ अप्रिफला एवी पढ़िगान देता है पेश साफ करता है क्या बुर बिलाईए ना मेरी वारंटी को हाँ शुगर बादे को बुर बिलाके खाईए शक्कर लिए फोरा सा दो चमट सेफरा चो है ना आदे चमट पूर बिला जीजे माम भी मीठा रहें जो खाये सुबह खाये माता जेगा रात के खाएंगी तो सिर्फ पेश साफ सुबह खाएंगे तो इसके उसुददि रहता है सुबह खादे चाना प्रशने हैं हमारी बाद प्रकरती है हमारी कह प्रकरती है हमारी पित्र प्रकरती है हम इसको कैसे पहचाने तो इसके लिए सरन सरन सूत्र सिंटम्स वाले लिख दिये हैं उसकी एक किताब शपा दिया है वो किताब यहां है आप लेजाए उसको आराम से कभी भी बैठके ध्यान से पढ़िए और दूसरों को दूपाए मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूं रसोरी मैं एक अगुत चीज और आपके पास है यह किताब का नाम है स्वावलंभी चिकित्सा उसमें सारे समितम्स है और एक है अहिंसक चिकित्सा उसमें है यह तीसरी एक ऐसी आशरी आपके घर में है जिसको आप जूरू इसको इस्तेमाल करिए मैंने उसके बहुत अच्छे पर मेरे पास अकसर बहुत सारे लोग आते हैं चिकित्सा के लिए परामर श्रेली के लिए मैं जिशुन के चिकित्सा करता हूं जिशुन के परामर्स देगां क्योंकि मैंने इसको बहुत सारे प्रश्न मेरे पास आते हैं बच्चे हैं लगभाई नहीं बहुत अच्छा खाना खिलाते हैं, ताकत नहीं आती, वजित नहीं बहुता, इनकी बुद्धी कम है, इसमरा शक्ति कम है, जल्दी भूल जाते हैं, पुर्याइट नहीं रहता है, ऐसे बहुत सारे प्रश्णाते हैं। मैं सब माताओं को एजी बात बोलता हूं, इन बच्चों को चूना को चूना, कैसे खिलाएं, दही में मिला के खिला दो, मठ्धे में मिला के खिला दो, कितना, एक गिलास अगर मठ्धा है, तो एक ग्राम चूना, बहुत मामुरूसा, एक ग्राम उता है, तो एक ग्राम चून दही साजराम दो लो एक गवम चुना माता हो आट सबसे अच्छा है देने का रस । देने का रस नहींक करेके पिन चर नहींकłe दो संटरे के रस्म लआओ अने नास के रस्म लआओ कुम की मुध़िर छोटे यीज़्स सुबह सुबह खाली चुने को अब इंका प्रश्म बहुत स्पेसिफिक है चुने को आप दो तहीके से खा सकते हैं आप चुना लवाओ वजार से जो पान की दुकान में बिलता है इसको बिकी के घर में आपने दो उपर से पानी दो तो तो जह में क्या होकता नीचे बेढ़ जाग़ाए लापा हुपण आएजение ओपर से दो और भी थ tofu काणि उप्र OTH थो अिरता पणी यह अजय को चुने का पानी इसका सर्फनें से लिए जाब आता है तो अगर आप यह प तो पानी ताविको छोड़ी जोड़ सकतें बहुत मैक्सिमम प्रशोगां तो पानी आपम हो गया तो जब पानी कम हो गया अपर धोड़ा सा पानी रह जाता इसाल स्थ जांग और जोड़ा देना सौ ग्राणी हमान। या देख गिलास प्टेमेंट या देख गिलास रस्न गदे करस्ट, संत्र करस्न संत्र, यह पीने पाई। और इसके आप लेखेंगे कि बचों को भूब खुलके लगेगी, लंबाई बहनी लगेगी, अधिना मजबूत हो जाएगी, जो आपको लग्चा है कि मस्तश्य सक्ति उनकी कम है ब्रेन, माने मधी मनदता है, वो जीप हो जाएगी, बहुत बहुत अद्बूत परिनाम, मैंने अभी एक बच्चे पर इसका परिनाम लेखा है, शरीवरल फॉल्सी एक बिसीज है, जिसके बारे मैं लोगती कि दॉक्टर कहते कि यह कभी जीप नहीं होती, मेरे परिनाज एक बच्चा है, आग साल का जिसको सेरिम्री फॉल्सी है, मैसूर का है, मैं उसको लगवाल नौ महीने से चूने का पानी पिलगा रहा, उसका कम से कम 60% इंप्रूदमेंट उसमें है, तो जो रपर बोल देने के विए इन पॉसिबल है, वो खुद अभी चमतकार म हि сделहा इसके कि ना महीं है , यह सकते चमतका चोंद मिए मुझर निकाला हुआ हुँच है , नहीं तो लिम ने में तक्लिफ आईगी है, तो यह आप अगर रहो हा यह ही बहुत अच्छे वह उप्त.乾aya मैं उसके सरल पוטक्रिकश हो जीए है उसके जितने भी कॉम्मुटेशन है, उसकी सबसे अच्छी रवा यह चुना, सबसे अच्छी रवा है, मैंने अभी इस चूने के रिजर्ब देखे हैं, शरीर में कहीं होगा तरही बार गांग हो जाती है, तूमर्स, और सभी टूमर जो है ना, चैनसे में होते हैं, मैलिकनसी नहीं है, बिनाइं है, तो बिनाइं टूमर कोई भी है, तो चोने से गल जाती है, माताओं को ब्रएस् studios हो जाता है, चाती में यह बहुत आसाली सब्स्वाचा इंसी चूनें से, इस चूने से जाएबा, आप मेरर की area पती है, आप चूना ले लो, एरे इड़ कर देगा, मैंने अभी कुछ मरीद ऐसे देखें जुनको भहिंकर अनुमिया था यह मुपलोग उनका मेहनत नहीं बनता थीक से नहीं बनता उनको चुना देरो अद्बूत काम करते है हड़ी दूब रहे है और आपने प्लास्टर चभा लिया है तो हड़ी को वापस जोड़ने की तापे तुसी चुना दे दो तो यह एक छोपा सा चुना तेईस तरह की विवारियों में ताम आता है तो मैं लोगों से कहता हूं तंबापु ने चुना खाओ पांगे चुना काओ या खाली चुना खाओ अप्शा को मत प्याए यह जो जनल है जनल पप्लिक के लिए चुना तो है पांगे कथा नहीं है कथा स्पेसिक है तो अगर वचे बढ़ें आपने पने क्लिए्ट एज पने